Hello students, welcome back to elitetutors. चलिए इस वीडियो में हम देखेंगे shortcut trick to balance any chemical equations. जो भी ये मेथड आप देखने वाले हो उससे कोई भी chemical equations रहेगा आप उसको बैलेंस कर सकते हो। uh, लेकिन हम यहाँ पे कुछ सिंपल uh, एग्जांपल से शुरू करेंगे सो that आपको समझ में आ जाए, और एक बार आपको समझ में आ जाएगा तो आप कोई भी chemical equation को इस मेथड से, अलजेब्रा के मेथड से आप इसको बैलेंस कर सकते हो। और एक वीडियो और आ, मिलेगा आपको बाद में जिसके अंदर हम थोड़े से डिफ़िकल्ट इक्वेशंस लेंगे अगर आपने डिमांड किया तो। तो चलिए देखते हैं कि शॉर्टकट ट्रिक क्या है। तो फॉर एग्जांपल कि एक केमिकल रिएक्शन है आपके पास, और ये जो भी आप इक्वेशन देख रहे हो ये CLASS 10 का है, साइंस वन का, और इसको हमको क्या करना है, बैलेंस करना है, क्योंकि ये बैलेंस नहीं है। ये एक बार आपको मैं बताता हूँ। देखिए हाइड्रोजन के टू एटम है, एरो के इस तरफ जो होता है वो रिएक्टेंट होता है और एरो के उस तरफ जो होता है वो प्रोडक्ट होता है। तो रिएक्टेंट के प्लेस पे हाइड्रोजन का दो एटम यहाँ पे है, हाइड्रोजन का दो एटम यहाँ पे है, तो फोर एटम है हाइड्रोजन के इस तरफ, लेकिन टू एटम से इस तरफ। तो यही चीज़ अनबैलेंस है। उसी तरह देखा जाए तो और भी चीज़ें अनबैलेंस हो सकती है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखिए सल्फर का दो एटम है और रिएक्टेंट के प्लेस पे, और सल्फर का एक एटम है, तो मतलब ये अनबैलेंस chemical equation है और आपको इसको बैलेंस करना है। तो जो मेथड हम देखने वाले हैं वो एक सिंपल मेथड है और हंड्रेड परसेंट वर्किंग मेथड है। तो चलिए शुरू करते हैं। उसका सबसे पहला जो स्टेप है वो क्या है कि यहाँ पे जो भी आप देख रहे हो यहाँ पे तीन कंपाउंड आपको दिख रहा है, एक, दो और तीन। आपको करना क्या है कि तीनों कंपाउंड को आपको अल्फ़ाबेट असाइन करना है। जैसे इसको ए असाइन कर दीजिए, इसको बी और इसको सी। अगर और कंपाउंड्स होते तो आप सी के बाद डी ई एफ ऐसा करते, जिसमें हम देखेंगे। उसके बाद सेकंड क्या है, देखिए जो ए बी सी हमने जो असाइन किया है इन, इन कंपाउंड के पहले, उसी ए बी सी का आपको वैल्यू फाइंड आउट करना है। जैसे नंबर्स में वो, वो वैल्यू आपको मिलेंगे, वो वैल्यू आपको यहाँ पे लिख देना है और आपका जो इक्वेशन है वो बैलेंस हो जाएगा। लेकिन उसके लिए थोड़ा सा आपको मेहनत है, वो आपको देखना है। और नहीं तो वैसा चेकिंग करने टाइम कभी कभी बैलेंसिंग में यहाँ पे आपने टू किया, फिर यहाँ पे टू किया, कभी कभी फिर यहाँ पे आपको चेंज करना पड़ता है, यहाँ से चेंज करना थोड़ा सा कभी कभी प्रॉब्लम आ जाता है। इसके लिए ये जो मेथड है इसमें कभी आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाला है और पूरा का पूरा इक्वेशन आपको बैलेंस्ड मिलेगा। तो चलिए इसके बाद का जो स्टेप है, आपका जो रिएक्टेंट है उसमें कितने एलिमेंट्स हैं वो आपको काउंट करना है, ये वो आपको लिखना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर आप देखो तो एक हाइड्रोजन है तो आप हाइड्रोजन लिख लिए, एटम के साथ में नहीं, सिर्फ उसका सिंबल लिखिए। सल्फर है सल्फर लिखिए, ऑक्सीजन है ऑक्सीजन लिखिए, फिर हाइड्रोजन वापस आ गया तो आपने लिखा ऑलरेडी तो नहीं लिखिए, ऑक्सीजन वापस आ गया तो आपने लिखा है मत लिखिए। अब रिएक्टेंट में जितने एलिमेंट्स हैं उनको छोड़ के प्रोडक्ट में कोई और एलिमेंट्स कभी नहीं आता, ये आपको पता भी है। तो आपको प्रोडक्ट में चेक नहीं करना कि कौन कौन से और यहाँ पे एलिमेंट कहीं छूट तो नहीं जा रहे हैं, क्योंकि आपको पता है लॉ। तो, तो जो भी एलिमेंट्स रिएक्शन में पार्ट लेते हैं प्रोडक्ट में भी उन्हीं से बनते हैं, ये आपको पता है। तो ये इतना करने के बाद आपको अब देखिए यहाँ पे क्या करना है वो ध्यान से देखना है। यहाँ पे अगर आप हाइड्रोजन के एटम देखते हो तो टू है और उसको हमने असाइन किया ए, तो टू ए आप यहाँ पे लिखिए टू ए।
उसके बाद और हाइड्रोजन यहाँ पे आपको मिल रहा है क्या, तो मिल रहा है यहाँ पे, तो वो भी टू है लेकिन वो बी है और यहाँ पे प्लस है, तो आपको लिखना है प्लस और टू और बी लिखना है, टू और बी। उसके बाद यहाँ पे हाइड्रोजन नहीं है। फिर आगे चलेंगे तो जैसे यहाँ पे आएंगे तो आपको इक्वल का साइन लिखना है और फिर इसी हाइड्रोजन को हम आगे ढूंढेंगे। यहाँ पे भी हाइड्रोजन है, टू है लेकिन वो सी के साथ है, तो आप लिखिए टू सी। तो देखिए टू ए फिर प्लस टू बी और which is equal to two C. फिर सल्फर की तरफ चलते हैं, सल्फर भी टू एटम है तो टू ए इसको भी लिखेंगे टू ए। फिर यहाँ पे सल्फर कहीं नहीं है तो यहाँ पे अगर आओगे तो इक्वल का साइन। फिर सल्फर यहाँ पे है लेकिन एक ही एटम है सल्फर का और वो सी के साथ है, तो सिर्फ और सिर्फ सी लिखिए। फिर ऑक्सीजन का नंबर है, ऑक्सीजन का यहाँ पे सेवन एटम है तो सेवन ए, तो यहाँ पे लिखिए सेवन ए। उसके बाद ऑक्सीजन अगर आते हो तो यहाँ पे भी है, सिंगल एटम है तो प्लस बी लिखिए सिंगल, उसके बाद इक्वल का साइन। फिर ऑक्सीजन अगर यहाँ पे आओगे तो यहाँ पे फोर एटम है ऑक्सीजन के, तो four into C, four C, इतना आपको लिखना है। और उसके बाद इसको सॉल्व किस तरह करेंगे वो देखेंगे। तो चलिए अब देखते हैं इसको सॉल्व कैसे करते हैं। अब इसमें से किसी को भी आप वन ले लीजिए, ए को, बी को, सी को, डी, डी तो नहीं सॉरी, तो ए बी सी में से किसी को आप वन ले लीजिए। फॉर एग्जांपल मैं ए को यहाँ पे वन लेता हूँ, तो ए को अगर मैं वन लेता हूँ तो इसका मतलब मुझे ए का वैल्यू मिल गया वन। यहाँ पे आप क्या देख रहे हो कि two A which is equal to C, तो two A which is equal to C है और ए को आपने वन लिया है, तो इसका मतलब two into one which is equal to C, मतलब सी का वैल्यू आपको क्या मिल जाता है, टू वन ज़ा टू, तो सी आपको टू मिल जाता है, तो सी आपको टू मिला, ए आपने लिया है वन, तो बच रहा क्या, सिर्फ आपको बी फाइंड आउट करना है। बी फाइंड आउट करने के लिए आप कोई भी एक इक्वेशन ले लीजिए। फॉर एग्जाम्पल अगर हमने ये इक्वेशन लिया two A plus two B which is equal to two C, तो टू ए मतलब टू इंटू वन, क्योंकि ए हमने वन लिया है, प्लस टू बी, बी आपके पास नहीं है, टू इंटू सी, सी आपको टू मिला है, तो two into two, two one ज़ा टू प्लस टू बी सेम रहेगा which is equal to two two ज़ा फोर, प्लस टू है वहाँ पे जाएगा तो माइनस टू हो जाएगा और यहाँ पे बचेगा प्लस टू बी, तो प्लस टू बी, एक मिनट, हाँ, तो plus two B which is equal to four और ये प्लस टू वहाँ पे गया तो माइनस टू, तो two B which is equal to four minus two आपको मिल जाएगा टू, तो B which is equal to two upon two, two two cancel हो जाएगा वन, तो बी का वैल्यू आपको मिल जाता है वन, तो आपको बी का वैल्यू मिल गया वन। बस आपको करना क्या है, अब ए के प्लेस पे वन लिखना है, बी के प्लेस पे आपको वन लिखना है और सी के प्लेस पे आपको टू लिखना है। लेकिन आपको पता है कि वन का मतलब कुछ नहीं है, तो ये दोनों वन आप हटा दीजिए और अब जो ये आप देख रहे हो ये बैलेंस्ड chemical equation है। अब अगर आप इसको चेक करते हो देखिए तो हाइड्रोजन का दो एटम लेफ्ट साइड में है और हाइड्रोजन का दो एटम और लेफ्ट साइड में है, मतलब टोटल हाइड्रोजन के फोर एटम है, तो राइट साइड में भी फोर है, टू टू ज़ा फोर। सल्फर का दो एटम है लेफ्ट साइड में और कहीं सल्फर नहीं दिख रहा है, और सल्फर का यहाँ पे एक था लेकिन अब ये टू लिखा है तो टू और टू एस मतलब दो सल्फर के भी एटम हो गए। फिर ऑक्सीजन के यहाँ पे सेवन एटम है और ऑक्सीजन का यहाँ पे एक एटम है, सेवन और वन, एट एटम लेफ्ट साइड में रिएक्टेंट पार्ट पे, और यहाँ पे ऑक्सीजन का फोर एटम है और टू फोर ज़ा एट होता है, तो यहाँ पे भी एट है, तो ये हो गया बैलेंस। चलिए अब इसके बाद टोटल और हम तीन एग्जाम्पल और देखने वाले हैं, तो चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं।
तो नेक्स्ट एग्जांपल में सपोज करिए ये आपका केमिकल रिएक्शन है, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, असाइन करना है ए ट्रिक के हिसाब से, यहाँ पे बी, यहाँ पे सी, यहाँ पे एक और आ रहा है तो आपको डी लेना है। फिर ए बी सी डी जो आपने असाइन किया है उसी का आपको वैल्यू फाइंड आउट करना है। उसके लिए हम क्या करेंगे, रिएक्टेंट जो पार्ट है उसमें जो जो एलिमेंट्स हैं वो हम लिखेंगे। तो यहाँ पे सल्फर है, फिर ऑक्सीजन है, फिर हाइड्रोजन है और फिर से सल्फर है। तो आपको लिखने की ज़रूरत नहीं क्योंकि, क्योंकि आपने ऑलरेडी लिखा है सल्फर। अब आपको काउंट करना है सल्फर के कितने एटम है और वो किसके साथ असाइन हुआ है। तो सल्फर का एक एटम है और ए के साथ असाइन है, तो सिर्फ और सिर्फ ए। उसके बाद यहाँ पे सल्फर फिर से आ चुका है, एक ही एटम है लेकिन यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे आपको प्लस लिखना है और एक ही एटम है तो बी सिर्फ यहाँ पे आ जाएगा, एक एटम है तो वन इंटू बी बी, फिर ये आ गया तो इक्वल का साइन। उसके बाद सल्फर यहाँ पे भी है, एक ही है तो सी, तो यहाँ पे आ जाएगा सी। फिर ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का टू एटम है यहाँ पे और ए असाइन हुआ है तो टू ए। फिर ऑक्सीजन यहाँ पे नहीं है, डायरेक्टली यहाँ पे है तो ये अगर क्रॉस करो तो इक्वल का साइन, और ऑक्सीजन यहाँ पे है, वन एटम है, वन इंटू डी डी, तो two A which is equal to D. फिर हाइड्रोजन की तरफ चलेंगे तो हाइड्रोजन यहाँ पे टू है और ये बी के साथ असाइन है तो टू बी। फिर हाइड्रोजन आगे है तो इक्वल का साइन, और हाइड्रोजन यहाँ पे है टू है तो टू डी, तो यहाँ पे आ जाएगा टू डी। और फिर हम इसको सॉल्व करेंगे। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। अब यहाँ पे किसी को भी आप ए वन ले लीजिए। तो सपोज हमने ए को वन ले लिया है तो ए को आपने ले लिया है वन। तो अब यहाँ पे अगर आप देखते हो यहाँ पे तो two A which is equal to D है, तो two into one which is equal to D, therefore D का वैल्यू आपको क्या मिलेगा, टू वन ज़ा टू, तो डी आपको टू मिल जाता है, तो डी आपको मिल जाता है टू। फिर यहाँ पे अगर आते हैं तो ये लिखा है two B which is equal to two D और डी आपको टू मिला है, तो two B which is equal to two into two, तो two B which is equal to two two ज़ा फोर और B which is equal to four divide by two, two two ज़ा फोर, तो बी का वैल्यू आपको मिल जाता है टू, तो बी का वैल्यू भी आपको मिल जाता है टू। अब बच रहा है सी, सी आपको यहाँ पे मिल जाएगा A plus B plus, sorry A plus B is equal to C, तो A plus B which is equal to C, A आपने वन लिया है, बी आपको टू मिला है which is equal to C, one plus two three, तो सी का वैल्यू आपको मिल जाता है थ्री। तो आपके पास ए भी आ गया, आपके पास बी है, आपके पास सी भी है, आपके पास डी भी है। तो ए के प्लेस पे आप लिखिए वन, बी के प्लेस पे आप लिखिए टू, सी के प्लेस पे आप लिखिए थ्री और डी के प्लेस पे आप लिख दीजिए टू। फिर जिसमें से वन आप हटा दीजिए और ये हो गया आपका बैलेंस्ड। चेक करिए, सल्फर एक है और सल्फर दो है, मतलब टोटल सल्फर तीन है, तो यहाँ पे भी थ्री सल्फर है। ऑक्सीजन टू है और यहाँ पे भी ऑक्सीजन टू है। फिर हाइड्रोजन फोर है, टू टू ज़ा फोर, और यहाँ पे भी हाइड्रोजन टू टू ज़ा फोर है। ये हो गया बैलेंस। चलिए इसके बाद और चेक करते हैं।
ये वाला ले लेते हैं। चलिए फिर से हम क्या करेंगे, इसको असाइन करेंगे ए, इसको बी, इसको सी, इसको डी और ए बी सी डी के वैल्यूज़ फाइंड आउट करेंगे। उसके बाद रिएक्टेंट प्लेस पे कितने एलिमेंट्स है वो देखेंगे, तो एक सिल्वर है तो ए जी लिख देते हैं, फिर उसके बाद हाइड्रोजन लिख देते हैं, उसके बाद क्लोरीन लिख देते हैं और उसके बाद कुछ नहीं है, आगे जो रहेगा वो उसी में से रहेगा, आपको मालूम है। तो सिल्वर का एक एटम है तो ए है तो यहाँ पे ए लिख देंगे, फिर उसके बाद यहाँ पे सिल्वर कहीं नहीं है, यहाँ पे है तो इक्वल का साइन आ जाएगा, और यहाँ पे भी एक ही सिल्वर है तो सी आ जाएगा। फिर हाइड्रोजन अगर आप देखते हो तो यहाँ पे एक हाइड्रोजन है बी, तो बी, फिर हाइड्रोजन के लिए आगे चलना पड़ रहा है तो इक्वल का साइन, फिर हाइड्रोजन आपको यहाँ पे मिल रहा है टू टाइम्स तो टू डी, तो टू डी। फिर क्लोरीन अगर आते हो तो एक ही एटम है तो बी सिंगल टाइम, फिर आगे आपको चलना है तो इक्वल का साइन, फिर यहाँ पे क्लोरीन फिर से वन टाइम है तो सी आ जाएगा। उसके बाद हम इसको कैलकुलेशन करते हैं। तो चलिए अब ए को अगर आप वन लेते हो, ए को अगर आप वन लेते हो तो आपको ए मिल गया वन। उसके बाद आप ये चीज़ अगर देखते हो तो यहाँ पे लिखा है A which is equal to C और ए आपने वन लिया है तो one which is equal to C मतलब सी का वैल्यू आपको मिल जाता है वन, तो सी का वैल्यू आपको मिल जाता है वन। अब बी और डी आपका बाकी है, तो यहाँ पे बी और इक्वल टू सी लिखा है तो B is equal to C और सी आपको वन मिला है तो B is equal to one हो जाएगा, तो बी का वैल्यू भी आपको मिल जाता है वन। अब बाकी है डी, डी यहाँ पे आपको मिलेगा, तो जो, जो लिखा है B which is equal to two D, तो B which is equal to two into D, sorry B आपके पास है तो बी, बी वन है तो बी के प्लेस पे वन लिख देते हैं, टू इंटू डी, तो टू इंटू डी ऐसा करते हैं, टू को यहाँ पे भेजेंगे तो one upon two which is equal to D. तो देखिए डी का वैल्यू आपको वन अपॉन टू मिल रहा है, डी का वैल्यू वन अपॉन टू मिल रहा है, और फ्रैक्शन में आप किस तरह बैलेंस करोगे, तो अब हमको यहाँ पे क्या करना है कि ये जो टू है इसको रिमूव करना है किसी तरह, ये टू, तो आप इसको अगर टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू टू कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे बचेगा वन। तो आपने इस टू को कैंसिल करने के लिए टू से मल्टीप्लाई किया। अब आपको वही करना है, अगर इसको आपने टू से मल्टीप्लाई किया तो आपको इसको भी टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसको भी टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसको भी टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू और टू वन ज़ा टू। तो अब जो ए का वैल्यू है वो टू है, बी का वैल्यू टू है, सी का वैल्यू टू है और डी का वैल्यू वन है। अब ऐसा हो रहा है वैल्यू, जो वैल्यू पहले मिला था यहाँ पे उसके वजह से वैल्यू चेंज हो गया। तो अब आपको करना क्या है कि ए के प्लेस पे टू लिखना है, फिर बी के प्लेस पे भी टू लिखना है और सी के प्लेस पे भी टू लिखना है और डी के प्लेस पे आपको वन लिखना है। और सिंस वन है तो आपको वन छोड़ना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा बैलेंस। अब सिल्वर का दो एटम है, यहाँ पे भी सिल्वर का दो एटम यहाँ पे भी है, हाइड्रोजन का दो एटम है, हाइड्रोजन का दो एटम है, क्लोरीन का दो एटम है, क्लोरीन का दो एटम है और बैलेंस हो गया। चलिए एक लास्ट और देखते हैं।
तो चलिए ये है आपका कंपाउंड। तो चलिए सबसे पहला रूल है, इसको ए असाइन करेंगे, बी, सी और डी, और ए बी सी डी के सभी वैल्यूज हम फाइंड आउट करेंगे। और फिर अब देखते हैं रिएक्टेंट में कौन-कौन से एलिमेंट्स हैं। तो रिएक्टेंट में, अ, सोडियम है, रि-, रिएक्टेंट में ऑक्सीजन है, फिर हाइड्रोजन है, फिर से हाइड्रोजन आ गया तो नहीं लिखेंगे, सल्फर है, सल्फर है, उसके बाद ऑक्सीजन आ रहा है तो फिर से ऑक्सीजन आ रहा है, तो ऑलरेडी लिखा हुआ है। अब देखते हैं तो सोडियम का एक एटम है तो ए लिखते हैं, फिर सोडियम यहाँ पे नहीं है, फिर डायरेक्टली यहाँ पे है तो इक्वल का साइन आ जाएगा। और यहाँ पे अगर देखेंगे तो सोडियम के दो एटम है तो टू सी लिखेंगे यहाँ पे, तो टू सी आ जाएगा। फिर ऑक्सीजन का अगर आप देखोगे तो एक यहाँ पे है तो ए आ जाता है, और ऑक्सीजन यहाँ पे फिर से है फोर टाइम, लेकिन बी के साथ है तो प्लस फोर बी। फिर आगे चलेंगे तो इक्वल का साइन, और फिर ऑक्सीजन यहाँ पे वापस आ रहा है तो फोर सी, तो यहाँ पे आएगा फोर सी, और फिर ऑक्सीजन फिर से आ रहा है देखिए तो सिंगल है लेकिन, तो सिर्फ डी आ जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस डी। तो यहाँ पे प्लस है तो प्लस आ गया, यहाँ पे प्लस है तो प्लस आ गया। फिर हाइड्रोजन अगर देखेंगे तो हाइड्रोजन वन है यहाँ पे तो ए आ जाएगा। फिर हाइड्रोजन फिर से यहाँ पे तो टू टाइम है तो plus two B, plus two B, फिर इक्वल का साइन, फिर हाइड्रोजन यहाँ पे है तो प्लस टू डी, तो सॉरी हाँ इक्वल है, उसके बाद टू डी, तो यहाँ पे आ जाएगा टू डी। फिर सल्फर बच रहा है तो सल्फर यहाँ पे वन एटम है तो बी, उसके बाद डायरेक्ट इक्वल का साइन है और सल्फर नहीं है, और सल्फर सिर्फ यहाँ पे है वो भी सिंगल एटम है तो C, B equals to C. अब इसको कैलकुलेट, अ, करते हैं। तो चलिए, अ, ए को अज्यूम करते हैं वन, तो ए को आपने ले लिया वन, तो ए आपको मिल गया वन। अब यहाँ पे, अ, अगर हम ए के प्लेस पे थोड़ा सा ये डिफिकल्ट हल्का सा हो सकता है, अ, यहाँ पे देखिए जो, तो चलिए ए अगर वन है तो इसको कैसा लिखेंगे, A which is equal to two C, तो one which is equal to two C, तो one upon two which is equal to C, मतलब सी का वैल्यू आपको वन अपॉन टू मिल रहा है यहाँ पे, कोई बात नहीं मिलने दीजिए जो भी मिल रहा है, तो सी का वैल्यू आपको मिला वन अपॉन टू। अब सी है आपके पास और ए है आपके पास, तो चलिए सी और ए है तो यहाँ पे बी मिल सकता है, तो B is equal to C लिखा है और सी आपको वन अपॉन टू मिला है तो बी भी आपको मिल जाता है वन अपॉन टू, तो बी आपको मिलता है वन अपॉन टू, बी आपको वन अपॉन टू मिल रहा है, सिर्फ डी चाहिए, डी यहाँ पे मिल रहा है, तो ये लिख देते हैं A plus two B which is equal to two D. तो ए के प्लेस पे लिखते हैं one plus two into B, B आपको वन अपॉन टू मिला है which is equal to two D. Two और टू कैंसिल हो रहा है, वन वन ज़ा वन रहेगा, तो मतलब वन प्लस वन वन ज़ा one which is equal to two D, one plus one two होता है तो two which is equal to two D, therefore D का वैल्यू क्या हो जाएगा, ये टू वहाँ पे जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो two divide by two, two two cancel one आएगा, तो डी का वैल्यू आपको मिलता है वन। सभी वैल्यूज मिल गए, लेकिन यहाँ पे देख रहे हैं फ्रैक्शन में टू आ रहा है, ये टू को रिमूव करना है तो टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और आपको सबको टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे फिर से टू मल्टीप्लाई हो रहा है तो भी फायदा हो रहा है आपको, यहाँ पे भी टू हो रहा है, तो वन टू ज़ा टू हो रहा है, टू टू कैंसिल, यहाँ पे वन आ रहा है, टू टू कैंसिल, यहाँ पे भी वन आ रहा है, वन टू ज़ा टू हो रहा है, तो ये वैल्यू आपको मिल रहा है। देखिए यहाँ पे टू मिल रहा है, एक मिनट सॉरी, यहाँ पे आपको टू मिल रहा है, यहाँ पे आपको टू मिल रहा है, यहाँ पे वन मिल रहा है, यहाँ पे वन मिल रहा है और यहाँ पे टू मिल रहा है। तो चलिए यहाँ पे ए के प्लेस पे लिख देते हैं टू, बी के प्लेस पे लिख देते हैं वन, सी के प्लेस पे लिख देते हैं वन और डी के प्लेस पे लिख देते हैं टू। और सिंस वन है तो आप इसको रिमूव कर दीजिए और ये हो गया आपका बैलेंस। दो सॉरी टू सोडियम के एटम है, टू सोडियम के एटम है, टू ऑक्सीजन के हैं और यहाँ पे फोर ऑक्सीजन के हैं, तो फोर प्लस टू सिक्स है। यहाँ पे टू और यहाँ पे फोर, सिक्स हो गए। हाइड्रोजन का टू एटम, हाइड्रोजन का टू एटम, फोर एटम, हाइड्रोजन का टू टू ज़ा फोर, सल्फर का एक एटम, सल्फर का एक एटम, बैलेंस हो गया। तो चलिए ये इतना आसान ट्रिक है। एक वीडियो और मैं बना सकता हूँ, अगर आप बोलोगे कि कुछ और भी हमारे पास इक्वेशंस हैं जो थोड़ी मुश्किल हो रहे हैं तो प्लीज़ उसके लिए आप कमेंट्स करिए, तो मैं एक वीडियो और बनाऊंगा जिसमें आप जो भी रिक्वेस्ट किए रहेंगे उसको मैं कोशिश करूंगा उसको बैलेंस करके आपको इसी मेथड से बताने के लिए। तो चलिए मिलेंगे किसी अगले ट्रिक में। Thank you very much.